नेक्स्ट क्वेश्चन 69 में एक्स एंड वाई है पार्टनर, profit sharing ratio दी हुई है two is to one and thirty first March two thousand nineteen की दी हुई है हमें balance sheet. ओके, और उसके बाद लिखा है जेड एडमिट हो रहा है पार्टनरशिप फर्म में 1/5 शेयर के लिए और टर्म्स दी हुई हैं ए से लेकर जी तक। ओके, और एंड में लिखा है prepare capital account and balance sheet. अब क्वेश्चन में कुछ नहीं स्पेसिफाई किया कि रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाना है या फिर रीवैल्यूएशन वाली जनरल एंट्रीज डालनी है, ठीक है। तो आप कुछ भी चूज़ कर सकते हो, जनरल एंट्री थोड़ा लेंथी होगा इसलिए हम बनाएंगे रीवैल्यूएशन अकाउंट। ओके, तो सबसे पहली टर्म है जो उसमें लिखा है कि unaccounted accrued income rupees 400 to be counted for. अब accrued इनकम है हमारी, मींस एसेट्स है ये, लेकिन बुक्स में रिकॉर्डेड नहीं है। तो एसेट में क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है value, increase. So increase in value of asset को हम रिकॉर्ड करते हैं रीवैल्यूएशन की क्रेडिट साइड। तो लिखिए फिर इसको credit side, by accrued income 400। Okay, next point में हमें मार्केट वैल्यू दी हुई है इन्वेस्टमेंट की 4500 और इन्वेस्टमेंट की बुक वैल्यू है 3000। तो ये हमारा क्या हो रहा है, increase in value of asset, तो इंक्रीज है, तो चलिए फिर इसको भी डाल देते हैं क्रेडिट साइड। तो लिखिए बाय इन्वेस्टमेंट, अ, 1500, 4500 माइनस 3000, तो ये कितना निकला 1500। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास claim on account of workman compensation estimated as 1400। तो Workmen's Compensation रिजर्व है हमारे पास 3200, ज़्यादा ही है, रीवैल्यूएशन का कुछ नहीं जाएगा, कैपिटल अकाउंट में ट्रीट करेंगे इसको। उसके बाद हमारे पास provision for claim against damages is to be kept for 1000। अब क्लेम फॉर damages के अगेंस्ट हमने क्या प्रोविजन रखनी है 1000, तो रख लीजिए, एक नई लाइबिलिटी क्रिएट हो रही है। कोई भी प्रोविजन या लाइबिलिटी हम क्रिएट कैसे करते हैं, डेबिट करके रीवैल्यूएशन अकाउंट को। तो लिखिए फिर to provision for claim for damages 1000। Okay, उसके बाद है हमारे पास total capital of new firm is agreed upon 18,000। अब total capital of new firm हमें गिवन है, कैपिटल अकाउंट में देखेंगे इसको। उसके बाद जेड ने लिखा है should be necessary amount of his share of capital, जितना भी उसका शेयर ऑफ कैपिटल बनता है वो लेकर आएगा, और 1500 ऐसे शेयर ऑफ goodwill लेकर आया हुआ है। ओके, तो वो भी लेकर आया, कोई इशू नहीं है। उसके बाद लिखा हुआ है लास्ट पॉइंट में the capital of the other partner are to are also adjusted on the base of the their new profit sharing ratio. नई profit sharing ratio में एडजस्ट करनी है सारी कैपिटल, तो नई profit sharing ratio हमें कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो चलिए पहले रीवैल्यूएशन अकाउंट को क्लोज कर लेते हैं, बाकी एडजस्टमेंट आगे कर लेंगे।
तो डेबिट साइड है हमारे पास 1000 और क्रेडिट साइड हमारे पास 1900। तो 1900 में से 1000 माइनस किया तो 900 निकला हमारा डेबिट साइड बैलेंस, जिसको हम लिखेंगे to profit on revaluation account transfer to capital account. X and Y का शेयर लिख देंगे, टू इज टू वन की रेशो है, 900 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 3 किया तो ये निकला 600, 900 मल्टीप्लाई बाय 1 डिवाइडेड बाय 3 किया तो ये निकला 300। ओके, तो चलिए आगे फटाफट से इसका, अ, कैपिटल अकाउंट पर पे कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम कैपिटल अकाउंट क्रेडिट साइड डालेंगे पार्टनर का बैलेंस। तो लिखिए by balance brought down, balance sheet में देखिए एक्स का बैलेंस लिखा हुआ हमारे पास 6000 एंड वाई का है 4000। तो लिख दीजिए एज इट इज़ एक्स का 6000 एंड वाई का 4000। ओके, उसके बाद हमारे पास है liability side workman compensation reserve जो डिस्ट्रीब्यूट होगा partners में, अब लेकिन कितना आफ्टर एडजस्टिंग क्लेम। तो क्लेम है 1400 का, 3200 का है हमारे पास, अ, अ, रिजर्व। तो बैलेंस आया जे एट, अ, 1800। ओके, या फिर इसको बोलो 1800। तो 1800 को हम टू इज टू वन की रेशो में डिवाइड कर देंगे। ओके, तो लिखिए workman compensation reserve account 1200 आ जाएगा एक्स का और 600 आ जाएगा वाई का। One is two is to one की रेशो में इसको डिवाइड किया हमने, और कुछ नहीं है यहाँ पर। उसके बाद हम देख लेंगे रीवैल्यूएशन अकाउंट का प्रॉफिट डाल देते हैं जो हमने कैलकुलेट किया अभी अभी। तो एक्स का शेयर हमने कैलकुलेट किया 600 और वाई का किया 300। तो एज इट इज़ लिख दीजिए 600 एंड 300। ओके, नेक्स्ट पॉइंट में टोटल कैपिटल दी हुई है न्यू फर्म की, वो अभी नहीं करेंगे, बाद में करते हैं। उसके बाद हमारे पास शेयर ऑफ दिया हुआ है goodwill, तो 1500 goodwill वो लेकर आया है। सैक्रिफाइसिंग ratio हमें गिवन नहीं है, तो old ratio will be sacrificing ratio. तो हम क्या करेंगे, 1500 को डिवाइड कर देंगे टू इज टू वन में। एक्स का शेयर आया हमारा 1000, वाई का आया 500। ओके, तो चलिए अब इसके बाद हम क्लोजिंग बैलेंस कैलकुलेट कर लेते हैं कैपिटल के और सी। तो चलिए उसके लिए वर्किंग नोट प्रिपेयर कीजिए, कैलकुलेट करेंगे न्यू profit sharing ratio. हमारे पास, अ, जो जेड का शेयर है वो है 1/5, तो लेट कर लीजिए टोटल शेयर ऑफ फर्म आ जाएगा हमारे पास कितना 1, तो 1 माइनस वन फिफ्थ किया तो रिमेनिंग शेयर निकल जाएगा एक्स एंड वाई के लिए कितना 4/5। ओके, 5 ले लिया एलसीएम, 5 माइनस वन बाय फाइव हुआ तो ये निकला फोर बाय फाइव। ओके, अब हम इस फोर बाय फाइव को डिवाइड कर देंगे टू इज टू वन की रेशो में एक्स एंड वाई के बीच। तो चलिए फिर एक्स का न्यू शेयर कैलकुलेट करते हैं, फोर इज टू Four by five multiply by X का ओल्ड शेयर कितना है टू बाय थ्री, तो ये निकला हमारे पास eight by fifteen. Okay, same भी हम कैलकुलेट कर लेंगे y का new share, four by five multiply करेंगे वन बाय थ्री, तो ये निकला फोर बाय फिफ्टीन। और लास्ट में हमारा जो z का शेयर है वो है वन बाय फाइव, उसको थ्री बाय थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये निकला हमारा थ्री बाय फिफ्टीन। सभी का हमने बेस कर लिया इक्वल फिफ्टीन बाय फिफ्टीन, तो न्यू रेशो आई हमारी eight is to four is to three. Okay, अब जो हमें कैपिटल बैलेंस दिया हुआ है न्यू फर्म का वो हम न्यू रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे अमंग द partners. ओके, तो चलिए लिखिए to balance carry down, 18,000 multiply by 8 divided by 15 किया तो x का निकला 9,600। सेम वे y का कैलकुलेट कर लेते हैं, y का आया 4,800 एंड z का आया 3,600। अब Z का जितना भी शेयर आया है वो पैसे लेकर भी आया है, तो लिखिए बाय कैश अकाउंट, Z के कॉलम में लिख दीजिए 3600। तो Z का तो अकाउंट हो गया हमारा नील, मतलब टैली हो गया, क्लोजिंग बैलेंस तो है ही 3600। ओके, इसमें कुछ नहीं करना अब, ठीक है। और X एंड Y का हम बैलेंस निकाल लेंगे भी कितना निकला है, पैसा लेकर आएंगे कि पैसा देंगे वो। तो X का डेबिट का टोटल है हमारे पास 9600 और क्रेडिट का टोटल है हमारे पास 8800। तो बैलेंस निकला X का ए, हमारा क्रेडिट साइड ही, तो मीन्स वो कैश लेकर आएगा बिजनेस में, तो लिख दीजिए बाय कैश में ही उसका 800। ओके, सेम वे हम Y का कैलकुलेट कर लेते हैं। Y का है डेबिट का टोटल 4800 और क्रेडिट का टोटल है उसका फोर थाउजेंड फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड। तो Y का हमारा बैलेंस आया डेबिट साइड, तो लिखिए to cash balancing figure 600। Okay, इसका क्या मतलब है कि Y को पैसे बिजनेस देगा और X से लेगा। तो चलिए फिर अब फटाफट से balance sheet प्रिपेयर कर लेते हैं न्यू पार्टनरशिप फर्म की। सबसे पहले है हमारे पास पुरानी balance sheet में बिल्स पेबल 1000 के, तो सेम एज इट इज़ लिख दीजिए क्योंकि इसको हमने कुछ नहीं किया, बिल्स पेबल 1000। उसके बाद हमारे पास Workmen's Compensation रिजर्व 3200 का, ये हमने कर दिया है ख़त्म, हमने इसको ट्रांसफ़र कर दिया partners capital account में एंड जो क्लेम था बैलेंस उसमें ट्रांसफ़र किया है। तो क्लेम का यहाँ पर हम लिख लेते हैं workman compensation claim payable account बन जाएगा हमारा, कितना आ गया वो 1400। ओके।
नेक्स्ट है हमारे पास कैपिटल के बैलेंसेस, तो एज इट इज़ कैपिटल के बैलेंसेस लिख देते हैं जो हमने अभी अभी कैलकुलेट किए हैं न्यू वाले। तो लिखिए capital account X capital Y and Z का, एक्स का है 9600, वाई का है 4800 एंड जेड का है 3600। तो टोटल आया हमारा 18,000। ओके, उसके अलावा एक हमने प्रोविज़न नहीं क्रिएट की है, provision for claim for damages. तो provision for claim for damages हम रिकॉर्ड करेंगे लायबिलिटी साइड। तो लिखिए provision for claim for damages कितना अमाउंट 1000। ओके, तो चलिए अब हम प्रिपेयर कर लेते हैं हमारी एसेट साइड। एसेट से सबसे पहले हमारे पास है कैश इन हैंड 3200 का, उसमें प्लस कीजिए जितना भी कैश वो लेकर आया है हमारा जेड, कैपिटल के लिए वो लेकर आया कितना 3600, और उसमें प्लस कीजिए जो शेयर ऑफ goodwill है 1500, और उसमें प्लस कर दीजिए एक्स लेकर आया 800, और माइनस कर दीजिए जो वाई लेकर गया 600। ओके, तो ये हमारा बैलेंस निकला 8500। ओके, नेक्स्ट आइटम है हमारे पास ट्रेड डेटर 300, 3000 के और उस पर प्रोविज़न है 500 की। तो हमने इसको कुछ नहीं किया, एज इट इज़ जो था वैसे ही रहने देते हैं। लिखिए trade debtor 3000 less provision 500, तो नेट है हमारे पास 2500 के। ओके, उसके बाद हमारे पास स्टॉक, स्टॉक कितना है 5500 का। स्टॉक को भी हमने कुछ नहीं किया तो एज इट इज़ ही आ जाएगा जी स्टॉक 5500। और उसके बाद हमारे पास इन्वेस्टमेंट 3000 की। इन्वेस्टमेंट की हमारी जो वैल्यू है वो बड़ी है कितनी 1500 से, तो ये इन्वेस्टमेंट हमारी आ गई कितनी 4500। ओके, और balance sheet के अलावा एक एसेट हमारा नया क्रिएट हुआ है जो हमारा accrued इनकम था 400 का, तो वो भी balance sheet में डाल दीजिए। तो लिखिए accrued इनकम 400। ओके, ये सभी आइटम का ट्रीटमेंट हो चुका है। अब हम लगा लेते हैं इसका टोटल। लायबिलिटी साइड का टोटल है हमारे पास 21,400 और एसेट साइड का टोटल भी है 21,400। टोटल आपस में टैली है, तो क्वेश्चन हो चुका है हमारा कंप्लीट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 70 नंबर, जिसमें Hina एंड Neeraj हैं पार्टनर 3-2 रेशो में और उनकी कैपिटल अकाउंट के बैलेंस दिए हुए हैं 80,000 50,000 रिस्पेक्टिवली, और उन्होंने सीमा को एडमिट किया फर्स्ट जनवरी 2014 को as a new partner 1/5 profit share के लिए, और सीमा कैपिटल लेकर आ रही है 60,000। ठीक है, और हमें बोला गया है कि कैलकुलेट करना है वैल्यू ऑफ goodwill को of the firm and record necessary journal entries on Seema's admission. तो क्या मतलब है इस क्वेश्चन में हमें goodwill निकालने को बोला है, मीन्स ये हिडन goodwill का कॉन्सेप्ट है। तो चलिए फिर निकालते हैं इसमें goodwill.
तो चलिए कैलकुलेट करते हैं। लिखिए calculation of amount of goodwill. Goodwill का अमाउंट निकालने के लिए हमें दो कैपिटल निकालनी पड़ेगी। एक तो टोटल कैपिटल हम निकालेंगे आफ्टर सीमाज एडमिशन, तो सीमा की कैपिटल को बेस लेकर निकालेंगे new capital of firm. Okay, उसके बाद हम कैलकुलेट करेंगे combined capital of all firm including Seema, means new partner को भी इंक्लूड करके जितना जितना अमाउंट ऑलरेडी उनका इन्वेस्टेड है उसका टोटल लगाएंगे, वो निकलेगी हमारी कंबाइंड कैपिटल। ओके, चलिए पहले कैलकुलेट करते हैं हम total capital of new firm on the basis of Seema's capital. क्या फॉर्मूला यूज करेंगे इसको निकालने के लिए हम? Seema's capital multiply by reverse share of Seema. Seema ने इन्वेस्ट किया हुआ है 60,000 बिजनेस में, तो लिखिए 60,000 मल्टीप्लाई कीजिए, उसको शेयर मिला है 1/5, तो उसका रिवर्स क्या हो जाएगा फिर फाइव बाय वन, तो 60,000 मल्टीप्लाई बाय 5 हुआ, तो ये total capital of new firm आई हमारी 3 लाख रुपीज़। ओके, अब हम कैलकुलेट कर लेंगे combined capital of all partner, सभी partners की इंक्लूडिंग न्यू पार्टनर भी कैपिटल का टोटल लगाएंगे जो ऑलरेडी बिजनेस में है। ठीक है, इसका क्या कर रहे हैं formula, Hina's capital plus Neeraj capital plus Seema's capital. Okay, Hina का ऑलरेडी इन्वेस्टेड है बिजनेस में 80,000 और Neeraj का है 50,000, सीमा लेकर आ रहे हैं 60,000। ओके, तो जो टोटल कैपिटल जो हमारी कंबाइंड निकली है वो है 1,90,000। ओके, तो चलिए अब हम कैलकुलेट कर लेते हैं total goodwill of the firm. उसका फॉर्मूला क्या है हमारे पास, total capital of new firm minus combined capital. अब टोटल कैपिटल है हमारे पास 3 लाख रुपीस, उसमें से कंबाइंड कैपिटल माइनस कर दीजिए 1,90,000, तो बैलेंस हमारे पास आया 1,10,000। ओके, तो ये हमारी आगे फर्म की goodwill. अब शेयर ऑफ हम सीमा का निकाल लेंगे फॉर the goodwill, कितना आ जाएगा 1,10,000 मल्टीप्लाई बाय 1/5 करेंगे तो ये निकला कितना 22,000। ओके, तो चलिए अब जर्नल का फॉर्म ड्रॉ कर लीजिए और जर्नल एंट्री डाल लेते हैं। सबसे पहले हम जर्नल एंट्री डालेंगे जिसमें सीमा कैपिटल लेकर आई है, तो क्या जर्नल एंट्री बन जाएगी, cash account debit to Seema's capital account. कितना है हमारे पास 60,000, 60,000। ठीक है, नरेशन आ जाएगी इसकी being cash brought by Seema as her capital. और सेकंड जर्नल एंट्री हम डाल देंगे, अ, जो goodwill का शेयर है वो सीधा partners को ट्रांसफ़र कर देंगे हमारे सैक्रिफाइसिंग को, क्योंकि हमें ये नहीं बताया कि सीमा goodwill का शेयर इन कैश लेकर आ रही है या नहीं ला-, आ रही, तो उस केस में हम क्या करेंगे, जस्ट उसके करंट अकाउंट को ही डालेंगे अमाउंट। ठीक है, तो जनरल एंट्री बन जाएगी हमारी Seema's current account debit to Hina's capital account to Neeraj capital account. तो हमारे पास सेक्रीफाइस रेशो भी गिवन नहीं है, तो ना ही न्यू रेशो है, तो ओल्ड रेशो ही हमारी सेक्रीफाइसिंग रेशो बन जाएगी। तो सीमा का करंट अकाउंट में आ जाएगा सीमा का शेयर 22,000, हीना के कैपिटल अकाउंट में आ जाएगा हीना ने जितना 3/5 है उसका शेयर ओल्ड, ठीक है। 22,000 मल्टीप्लाई बाय 3 डिवाइडेड बाय 5 किया तो ये निकला 13,200, और Neeraj का आ जाएगा 22,000 मल्टीप्लाई 2 डिवाइडेड बाय 5 किया तो ये निकला 8,800। ओके, नरेशन आ जाएगी इसकी being Seema's share of goodwill transfer to sacrificing partners in their sacrificing ratio. Topic का एंड हम करते हैं यहाँ पर। अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, हम कमेंट में आपका रिप्लाई करेंगे, जितना जल्दी हो सके उतनी रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट कीजिए और शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव के साथ जितना ज़्यादा हो सकता है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thanks for watching, bye bye, good morning, good afternoon, good evening, good night. जब भी आप वीडियो को देख रहे हो, सत श्री अकाल।